आज हम डिस्कस करेंगे रियल नंबर्स के बारे में, जिसमें मैं आपको पार्ट वन और पार्ट टू कंप्लीट करवा चुकी हूँ, जिसमें हमने रेशनल नंबर्स के बारे में पढ़ा था और डेसिमल नंबर्स के बारे में पढ़ा था। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज पार्ट थ्री में मैं आपसे डिस्कस करूँगी इरेशनल नंबर्स के बारे में। देखिए स्टूडेंट्स, इरेशनल नंबर को जानने से पहले रेशनल नंबर को जानना ज़रूरी है। हालांकि पार्ट वन का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप पहले उस वीडियो को ज़रूर देख लें। लेकिन एक नॉर्मल सी लैंग्वेज में मैं इन दोनों के बीच में आपको एक डिफरेंस बताती हूँ। देखिए, कोई भी नंबर, कोई भी नंबर जिसको हम बटे की फॉर्म में लिख सकते हैं, या ये कहें कि कोई भी ऐसा नंबर जिसको मैं अपॉन की फॉर्म में लिख सकती हूँ, डिवाइड की फॉर्म में लिख सकती हूँ। सपोज वन अपॉन में टू, टू अपॉन में थ्री, फोर अपॉन में सिक्स, कोई भी नंबर जिसको मैं अपॉन की फॉर्म में लिख सकती हूँ, बट कंडीशन क्या है कि यहाँ पर जो डिनोमिनेटर है वो आपका ज़ीरो नहीं होना चाहिए। या ये कह सकती हूँ कि कोई भी नंबर जिसको मैं पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकती हूँ, where Q does not equals to zero, यानी कि डिनोमिनेटर ज़ीरो नहीं होना चाहिए, ऐसे नंबर्स को आप क्या बोलेंगे, रेशनल नंबर बोलेंगे। यानी वन अपॉन में टू, टू अपॉन में थ्री, फोर अपॉन में सिक्स, सिक्स अपॉन में टू, कोई भी नंबर आप ले लीजिए, बस नीचे आपका डिनोमिनेटर में ज़ीरो नहीं होना चाहिए, तो वो क्या हो जाएंगे, आपके रेशनल नंबर्स हो जाएंगे। ठीक है, अभी हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं इरेशनल नंबर्स के बारे में। तो इरेशनल नंबर क्या होते हैं? ऐसे नंबर्स जो रेशनल नंबर नहीं होते हैं वो इरेशनल नंबर कहलाते हैं। रेशनल नंबर में मैंने आपको दो प्रॉपर्टीज़ बताई थी, एक होता है टर्मिनेटिंग डेसिमल और एक होता है हमारा रिपीटिंग डेसिमल। तो ऐसे नंबर्स जो रेशनल नंबर नहीं होते, यानी कि जो टर्मिनेटिंग डेसिमल भी नहीं होते और जो रिपीटिंग डेसिमल्स भी नहीं होते, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को आप ज़रूर देख लें। ऐसे नंबर्स को हम क्या बोलते हैं, इरेशनल नंबर्स बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं यहाँ पर देखूँ zero point zero one zero zero one, देखिए यहाँ पर जो नंबर है हमारे पास पॉइंट में दिया है, इसका जो रिपीटेशन हो रहा है ना वो इक्वल नहीं हो रहा है। देखिए यहाँ पर जीरो वन है, यहाँ पर डबल जीरो वन आ गया, फिर ट्रिपल जीरो वन आ गया, तो यहाँ पर मैं इसके ऊपर बार नहीं लगा पाऊंगी। ऐसे नंबर सपोज यहाँ पर होता zero point zero one zero one zero one zero one, तो मैं इसको कैसे लिख सकती थी, जीरो पॉइंट जीरो वन के ऊपर बार, यानी कि यहाँ पर रिपीटेशन चल रहा है। ऐसे नंबर्स को हम रिपीटिंग डेसिमल बोलते हैं जो कि रेशनल नंबर होते हैं। लेकिन यहाँ पर रिपीटेशन जो हो रहा है वो इक्वली नहीं हो रहा है, इसका मतलब ऐसे नंबर्स जिनका रिपीटेशन इक्वली नहीं हो रहा होता है वो क्या कहलाते हैं, इरेशनल नंबर्स कहलाते हैं।
सेम अगर आप एग्जाम्पल नंबर टू की बात करें तो यहाँ पर भी zero point two double zero, two triple zero और टू के बाद में यहाँ पर चार बार ज़ीरो लगी है, तो यहाँ पर जो नंबर्स का रिपीटेशन हो रहा है वो भी इक्वल नहीं हो रहा है। सो ये भी क्या हो जाएगा, इररेशनल नंबर हो जाएगा। लेकिन ये रेशनल नंबर कब होता, जब यहाँ पर होता zero point two double zero, two double zero, two double zero, इसका मतलब रिपीटेशन क्या आ रहा है, इक्वल नंबर्स का हो रहा है। तो मैं उसको क्या लिख सकती थी, ज़ीरो पॉइंट टू डबल ज़ीरो के ऊपर बार, जिसको हम रिपीटिंग डेसिमल भी बोलते हैं, है ना। तो ये क्या बन जाता हमारा, एक रेशनल नंबर बन जाता। तो अभी ये रेशनल नंबर नहीं है, ये कैसा नंबर है, ये है इररेशनल नंबर। और नीचे वाला नंबर क्या है, ये है रेशनल नंबर। ओके, कुछ और प्रॉपर्टीज देखते हैं रेशनल नंबर की। देखिए, अगर आपके पास में कोई भी एम एक पॉजिटिव इंटीजर है, ठीक है, जिसका आप परफेक्ट स्क्वायर नहीं निकाल पा रहे हैं, दोबारा से सुनिएगा, जिसका आप परफेक्ट स्क्वायर नहीं निकाल सकते, ऐसे नंबर्स आपके क्या कहलाते हैं, इररेशनल नंबर कहलाते हैं। देखिए परफेक्ट स्क्वायर का मतलब क्या हो गया, अंडर रूट में फोर लिखा हुआ है, तो अंडर रूट फोर मीन्स क्या हो गया, टू, तो टू तो एक रेशनल नंबर है। अगर मैं बात करूं अंडर रूट सिक्स की, तो ये क्या है, परफेक्ट स्क्वायर निकाल पा रहे हैं, इसकी वैल्यू कितनी आ गई, थ्री, तो ये भी एक रेशनल नंबर है। But under root two, under root three, five, seven, इस तरह से अंडर रूट नाइन, इलेवन, जो ऐसे नंबर्स हैं जिनका हम परफेक्ट स्क्वायर फाइंड आउट नहीं कर सकते, ऐसे नंबर्स क्या कहलाएंगे, इररेशनल नंबर कहलाएंगे। सेम कंडीशन हमारी क्यूब में होती है। अगर हमारे पास कोई पॉजिटिव इंटीजर गिवन है और वो, अ, परफेक्ट क्यूब नहीं बना रहा है, तो ऐसे नंबर्स क्या कहलाएंगे, इररेशनल नंबर कहलाएंगे। सपोज यहाँ पर दे दिया under root two, under root three, under root four, under root five, ठीक है। अगर मैं बात करूं अंडर रूट एट की, तो ये तो परफेक्ट क्यूब है किसका, टू का परफेक्ट क्यूब है, ठीक है। ट्वेंटी सेवन की बात करूं तो ये परफेक्ट क्यूब किसका है, थ्री का है, तो ये नंबर्स रेशनल नंबर्स हैं, ठीक है। But under root two, under root three, under root four, under root five, इस तरह से जो नंबर्स होंगे, under root six, under root seven, ये सब क्या कहलाएंगे, मतलब ऐसे नंबर्स जिनका हम परफेक्ट क्यूब, अ, नहीं निकाल सकते हैं, that is called irrational number. Okay students, देखिए अगर आपको कोई भी डाउट हो किसी भी तरीके का तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से उसका आंसर कर दूंगी या फिर आपको जल्दी से जल्दी कमेंट करने, कमेंट का आंसर करने की कोशिश करूंगी। ओके, आगे बढ़ते हैं। देखिए ये जो पाई की वैल्यू होती है ना, ये भी एक इररेशनल नंबर होता है। देखिए हमें पता है कि पाई की वैल्यू तीन होती है, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात भी होती है, थ्री पॉइंट वन फोर भी होती है, लेकिन आपको पता है पाई भी एक इररेशनल नंबर होता है। कैसा नंबर होता है, इररेशनल होता है, क्योंकि ये भी एक नॉन टर्मिनेटिंग फॉर्म में होता है, ठीक है। तो pi is also a irrational number.
लेकिन एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूं कि ये जो बाईस बटे सात है ना, बाईस बटे सात एक पी अपॉन क्यू की फॉर्म में है, where Q does not equals to zero. तो अब आप कहेंगे मैम बाईस बटे सात तो रेशनल नंबर हुआ। यस राइट, ये जो बाईस बटे सात है ना, ये रेशनल नंबर है। बाईस बटे सात क्या है? रेशनल नंबर है। फिर आप कहेंगे मैम थ्री पॉइंट वन फोर कैसे रेशनल हो गया, अगर ये रेशनल है तो उसकी दूसरी वैल्यू इरेशनल कैसे हो सकती है? देखिए मैं पाई के ऊपर एक पर्टिकुलर वीडियो बनाने वाली हूँ बहुत ही जल्दी, उसका लिंक भी आपको, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगी, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि पाई की जो ये बाईस बटे वाली सात वैल्यू है ना, ये एक एक्चुअल वैल्यू नहीं होती है। इसके बारे में मैं आपको डीपली उस वीडियो के अंदर डिस्कस करूँगी। यहाँ पर आप इतना समझ लीजिए कि ये जो बाईस बटे सात है ये एक रेशनल नंबर है और थ्री पॉइंट वन फोर ये एक नॉन टर्मिनेटिंग फॉर्म में है, दैट इज इररेशनल नंबर। ठीक है, तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पर, इरेशनल हो जाएगी, और बाईस बटे सात क्या हो जाएगी, रेशनल नंबर। ओके, तो मेरी उस वीडियो को देखना ना भूलें, उसका लिंक आपको बहुत ही जल्द डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ इरेशनल नंबर्स की बात कर लेते हैं। अगर मेरे पास कोई भी दो इरेशनल नंबर हैं, ठीक है, और मैं उनका सम निकालना चाहूँ तो वो कैसा हो जाएगा, हमेशा इरेशनल ही होगा। सपोज मैं यहाँ पर ले लेती हूँ थ्री प्लस रूट टू, ठीक है, और मुझे यहाँ पर सम निकालना है, ठीक है, मैंने यहाँ पर ले लिया three plus root two plus three minus root two. अब अगर हमें इसका सम निकालना है तो यहाँ पे रूट टू से माइनस रूट टू कैंसिल हो गया और थ्री और थ्री कितना हो गया, नाइन, विच इज। तो देखिए यहाँ पर जो नाइन है ये कैसा नंबर है, ये एक रेशनल नंबर है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि अगर हम किसी भी दो इरेशनल नंबर का सम कर रहे हैं तो वो इरेशनल ही होगा, वो कैसा होगा, रेशनल होगा। तो क्या है, sum of two irrational need not to be an irrational. यहाँ पर नाइन कैसा नंबर मिला है हमें, एक रेशनल नंबर मिला है, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं डिफरेंस निकालने की बात करूँ, सपोज मैंने ले लिया यहाँ पर फाइव माइनस रूट टू, ठीक है, और मुझे माइनस करना है, मुझे दूसरा इरेशनल नंबर मैंने यहाँ पर ले लिया three plus root two, okay. अभी अगर मैं इन दोनों को माइनस करूंगी तो फाइव माइनस रूट टू, ये माइनस के थ्री हो जाएगा ब्रैकेट के बाद, क्योंकि ब्रैकेट के अंदर है थ्री प्लस रूट टू तो साइन चेंज हो जाएंगे, ये हो जाएगा रूट टू यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर ये प्लस में ले लेते हैं, फाइव प्लस रूट टू ले लेते हैं, फाइव प्लस रूट टू और माइनस थ्री और माइनस के रूट टू, तो प्लस के रूट टू से माइनस के रूट टू कैंसिल हो गया, तो हमारे पास यहाँ पे पाँच में से तीन गया, कितना बचा, दो बचा। दो भी एक कैसा नंबर है, ये एक रेशनल नंबर है। तो ज़रूरी नहीं है कि दो इरेशनल नंबर का सम भी इरेशनल नंबर हो, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि दो इरेशनल नंबर का डिफरेंस भी एक इरेशनल नंबर हो। वो कैसा हो सकता है, वो रेशनल भी हो सकता है, ये भी एक पॉसिबिलिटी है। ठीक है, सेम ऐसे ही हम प्रोडक्ट में और क्वोशेंट के अंदर चेक करते हैं। ठीक है, प्रोडक्ट में चेक करते हैं, अगर हमारे पास में अंडर रूट टू है और हमें आ, किसी भी दो इरेशनल नंबर का प्रोडक्ट निकालना है तो क्या हो जाएगा, तो अंडर रूट टू के अंदर अगर मैं अंडर रूट टू की मल्टीप्लाई करूंगी तो मेरे पास क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। और टू कैसा नंबर है, एक रेशनल नंबर है। तो इसका मतलब ज़रूरी नहीं है कि प्रोडक्ट भी इरेशनल ही होगा, वो रेशनल भी हो सकता है। ओके, क्वोशेंट में देख लेते हैं। अगर मैं क्वोशेंट में सपोज मैंने यहाँ पर ले लिया टू रूट फाइव, ठीक है, और उसको डिवाइड कर दूँ रूट फाइव से, तो यहाँ पे रूट फाइव से रूट फाइव कट हो जाएगा, मेरे पास कितना बचेगा, टू बचेगा। तो टू भी तो यहाँ पर एक रेशनल नंबर है। तो हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि किसी भी दो इरेशनल नंबर्स का सम, डिफरेंस, प्रोडक्ट और क्वोशेंट ज़रूरी नहीं है कि ये भी एक, ये भी सॉल्व करने के बाद इरेशनल ही आए, ठीक है, वो रेशनल भी आ सकता है। ओके, तो I hope आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा और इरेशनल एंड इरेशनल नंबर्स के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे इरेशनल नंबर्स के कुछ क्वेश्चंस के ऊपर डिस्कस करूंगी और साथ ही हम रियल नंबर के ऊपर कंप्लीट डिस्कस करेंगे। तो अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आ, कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स, आप लोग अपनी तैयारी को कैरी ऑन रखिए, मैं मिलती हूँ आपसे।